सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे पहले कॉलर से स्वागत है कारिकरम में आपका नाम बताएं कहां से कॉल कर रहे हैं और समस्या बताएं हलो हलो प्रकाश जी स्वागत है कारिकरम में सवाल पूछें आप क्भा का जी आुए अखि आवास बोहत कम कम हाँ एक बार फिर से पूद रे डे जी श्वाद ≫ मैं बोर ढौता है नो जुक से नहीं आंक दोटन को दिखाया क्या डॉक्टर ने वर मैं तैंसी क्या अबताया क्या कि भूजाता है इस लिवाफ़ देता है आठ साल से बिमारी है है आठ साल से है ठीक है अब एज बता दीजिए अगर आप हैं लाइन पर ही तो मैं अंदाज से आपको बता देता हूं आपकी एज भी हाँ दिखिए एक मैं अपने इस खाब बताता हूं आपको वाप रोजाना लेने लगीए और आपको फाइदा उम्मिन एंदेखिए मेती आप जानते है मेती का दाना यह लीजेए 500 ग्राम मेती का दाना 500 ग्राम और 100 ग्राम लेना है आपको सो या 1-&500 ग्राम नमक कलोंजी के नाम से असान लेंग्वेज में नमख कलों जी कहते हैं इसे कलों جी का रसाइन भी कहते हैं और इंग्लिश में ऐस्टैक कलों भी कहते हैं 200-200 गराम इसमें मिलाकर ऐसे अपने घर पर पॉड़र बनाएं और एक चमश सुबा एक चमश शान खाया करें आपकी ये 8 साल की बीमारी बहुत जल्ड ठीक होना मुम्किन है क्यों सी दवा है कौन सी दवा है कौन सी दवा है गौंध का गौंचिया पाउडर बना लिया आपने इसका पाउडर बना लिया है कthese बात नहीं हो सकता है का हम ही तो बात कर रहा हूं आप से आप हमारी आवाद नहीं पहचानते हैं क्या नए टीबी में नहीं दिखाते हैं आप अरे हम आपके सामने हूँ अच्छे ठीक बोलिए ये दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम खाने के बाद पानी से ये बगर चर्वी के दूस से लिया करें और पांच आठ ये आठ दिन बाद फाइदा शुरू होगा आपको और ये गॉन जो आपने सो दो सु ग्राम लिया है ये खतम होने से पहले आपकी बीमारी का खतम होना मुम्किन है किस वक्त हमारे साथ मौजूद है यूनस ने हमें कॉल किया है गॉन्डा उत्तर प्रदेश से यूनस जी सवाल कीजिए जी यूनस भाई बताईए प्राबलम है कहां प्राबलम है पीठ और कमर गर्दन में कब से है रो चक्कर आवा करते हैं वहीगा दसन साथ ठीकिए देखिए बहुत महनती रही हैं आप कभी और वो महनत इस उमर में आके परशान करती है तो एक तो आपके घर में ये वेस्टर ट्वालेट होना जरूरी है कुरसी वाला अगर नहीं है तो पती पर जोर दीजे या बच्चे कुसे कहिए कि ऐसा बातरूम घर में होना चाहिए और अपनी जरुत उस पर पूरी करें सर्वाइकल जो आपको चक्कर आवत है ना तो उसके लिए एक एकसरसाइज दो-चार मिनट रोज कीजिए मैं बता रहा हूँ आपको आप समझ ले और से देखिए ये ये गर्दन आपकी एक कान आपका मोंडे से जाकर लगना चाहिए दो मिनट ये एकसरसाइज करिए और दो मिनट ये हुवज़ोर से यहां तक लिया ये से और यहीं देखिए ये दो मिनट करेंगे तो दस दिन में आपकी चक्कर खतम होगी लेकिन करते रही है दो मिनट दो-दो मिनट तो मैं कह रहा हूँ चार मिनट आपको इस से जादा कर खाने के बाद आप लिया करें और अगर एक महीने में भी फायदा हो जाए तो तीन-चार महीने लें ताके आपको ये बीमारी हमेशा के लिए छोड़ दे इस वक्त हमारे साथ मौझूद है राजस्तान से हमें कॉल कर रहे हैं मुहमद अजीज साहब है क्या परिशानी है उनके साथ आई जान लेते हैं जी बताएं किस तरह की परिशानी पेश आ रही है आपके सामने झीया थीजैषि अजीजैठी किस टाइब जा झाएं किस तबम बातरुम के लिए जाता है तो हम पहला भूद लगता है फिर फूरे दिन पेड़ के इंदर एंटे चलते हैं फिर बातरुम के लिए जाता है यह से प्रेशानी ओली है जी ठीक है घए जो से लोग operation करा लेते हैं बावसीर का तो उन्हें पहले युनानी की कोशिश करनी चाहिए बावसीर हमें होती है हमारे पेट की खराबी से पेट ठीक कर दो तो बावसीर खतम हो जाती है और पेट की सूजन, पेट का वरम, पेट का खब्स और मेदे की सूजन, लीवर की परिशानी इन सब के लिए पवसीर के लिए एक नस्वा बड़ा कामियाब है आप इसको समझ ले देखिए मेथी जो आपके घर में किचन में पाई जाती है मेथी का दाना पांच सो गिराम लेकर इसे पाउडर बना ले और सो गिराम आप खरीद ले नमक जैतून ये एक रसायन है जो जैतून से निकलता है इसे रसायन जैतून भी कहते हैं जैतून का रसायन नमक जैतून भी कहते हैं और इंगलिश में एस्टेक जैतून कहा जाता है ये इसमें मिलाकर एक चमश सुबा एक चमश शाम खाएं चोटा चाय का चमश आपकी समस्या का निदान मुम्किन है इस वक्त एक और दर्शक है राजेश जी ने हमें कॉल किया है कुरुक शेत्र से राजेश जी बताएं किस तरह की परिशानी है आपकी सेहत में किस तरह की गरबड़ी है और क्या जानना चाहते हैं आप जी पूछें अपना सवाल कॉलाइटिस भी है और पेट में गरबर रहती है और दीए पेट ठीक लखना ही सेहत की निशानी है फिर इससे बहुत सारे रोग उत्पन होते हैं चाहे कॉलाइटिस हो चाहे गैस हो एसिरिटी हो बवसीर हो वरम हो आतों में च्छाले हो बहुत सारे मर्स ये पेट की विज़े से होते हैं तो पेट ठीक कर लें और एक अच एक दवा है लाजवन्ती लाजवन्ती ये वो बीज है जो एक पौधा होता है और उसके पत्ते बारिक चोटे शोटे सोते हैं हम उसे छूते हैं तो शर्मा जाता है एक दम मर्जा जाता है छूते ही फिर चोड़् लाजवंती इसके बीज मिलते हैं बहुत बारीक बारीक अक्सर लोग इसे दवाओं में इस्तमाल करते हैं लाजवंती सोगिराम इसके बीज रसवंती सोगिराम रसवंती एक गौन टाइप की चीज़ है जो बनाया जाता है रसवंती सोगिराम कत्था सोगिराम और गौन मौर बड़ी है और सुबा एक और शाम एक खाने के बाद पानी से या दूस से लिया करें आपको फाइदा होना मुम्किन है और अमबाला से एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है ने हमें कॉल किया है। तो देखे सर्वाइकल के लिए तो एक एकसरसाइज बहुत अच्छी है लेकिन वो दो-तीन मिनट रोजाना होनी चाहिए आप समझ लें अगर आपकी पत्नी साहबा तश्रीफ रखती हैं आपके सामने तो वो देखें मुझे और अस्थामे का भी मैं इलाज बताऊँगा यह पहले सर्वाइकल के लिए यह है ना देखिए मुझे देख रहे हैं कान मेरे मौंडे से मुलागात के लिए जाते हैं ऐसे करते रहें दिन में दो-तीन मिनट एक-एक मिनट करके कर लें आदा आदा मिनट कर लें लेकिन तीन मिनट ऐसा हो जाने चाहिए कि आप यह एकसरसाइस करें और एक ही है ऐसे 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 यह भी दो-तीन मिनट खूब यहां तक लाना है अपनी यह ठोड़ी को जैसे मैं लिया आता हूँ दीन मिनट यह दवा की ज़रुत नहीं होगी कभी दवा की ज़रुत पड़े तो ले सकते हैं दसमे दिन उनको फाइदा हो जाएगा ऐसा मेरा तजरुबा है और अस्थमे के लिए दवा भी बता देता हूँ घरे ले नस्खा भी बता देता हूँ आप जो बना सकते हैं बनावा ले सकते हैं देखिए दवा ऐसे बनानी है के लिसोड़ा उनाब यलसी लिसोड़ा उनिाब यलसी सौ 11 गृराम 3 गृराम पीपले जो किचन में गरम मसालों में होती है में लाकर पाउडर बनाया है सुबा शाम एक चमच खाएं गरम पानी से खटी चीजे छोड़ दें तो उनको फाइदा बंकिन है दवा बतोर अगर लेना चाहते हैं तो माजून आर केर सुबा शाम इसी तरह लें खाली पेट गरम पानी से और रात को सोते समय लेकिन आपको जल्दी फाइदा भी हो जाए तो पांच-छे महीने खिलाए अगर आप ही चाहते हैं उनको इस रोग से निजात मिल जाए एक और दर्शक है अमिश शर्मा जी ने हमें कॉल किया है उड़ी सा से उनसे बातचीत करते हैं अमिश जी बताएं काफसे है चाहिए उर टैंपि अच्छि ए यह से नाखर अला हो गया है उड़े इंच जाता है भ trophies जाता है तो तो मिट जाता है और लेकिन अभी मेरे मेंच एा भांगों में है और थोड़ा दाड़ी के पास भी है और गले-गले में सुच्चते जैसे फुंसी से जानने भी है वो भी हो जाते है बार बार ठीक है एज बता दीजे अपनी एज आपकी ठीक है दीए इसका इलाज है बहुत आसान अगर आप करें तो आपको इसे निजात मिल सकती है नहीं तो ये फिर पूरे शरीर को में आ जाती है तो इसका इलाज ये है कि आप नमक आता है एक एक रसाइन आता है जिसे हम लोग नमक कहते है रसाइन जैतून जैतून का रसाइन या नमक जैतून कह सकते हैं या इंग्लिश में एस्टेक जैतून करते हैं ये सो दो सो ग्राम खरीद लीजे और अदा ग्राम रोजाना पानी में मिला कर पी लिया करें एक ही बार काफी है नहीं तो दो बार भी ले सकते हैं जरूरत पड़े तो अच्छा फाइदा तो आपको बहुत जल्द होगा अब हफते दो हफते में सोचेंगे हैं बिल्कुल ठीक होगा लेकिन इसको खतम कर लेना ताकि आपको रोख से निजात मिल सके एक और दर्शक हमारे साथ पंचकुला से जुड़ गए हैं अनिल जी ने हमें कॉल किया है अनिल जी अपना सवाल कर सकते हैं में मेरे को अपनी मीसिस के बारे में पता करना है उनके गुटनों में दर्द रहता है जी कब से और कितनी एज है उनकी उनकी एज 55 है जी और उनको 2-3 साल से ही है पुराना तो नहीं है चीक है 2-3 साल बहुत होते हैं आपकी पत्नी ने बरदाश किया है आपने नहीं 2-3 साल बहुत में आदमी मायूस हो जाता है अच्छा देखिए ये कोई भी बहुत चाए घुटनों का हो या कमर का हो ऐसा रोगी जिस घर में भी हो उसके घर में ये वैस्टन टॉयलेट होना चाहिए अगर ये है तो जल्दी से ठीक हो जाएंगे ये नहीं है तो काफी वक्त लगता है तो आप सोच लें आपको क्या करना है है या नहीं है तो एक गौन आता है इसे गौन सियाह कहते है काला गौन ये जायके में कड़वा और रंग में ब्राउन होता है लेकिन इसे गॉन सिया है या काला गॉन कहते है लेकिन फाइदे में ये बहुत अच्छा है अगर असली मिल जाए नकली भी बहुत मिलता है असली मिल जाए तो आदा साग गिराम सुबा शाम खिलाएं सो ग्राम भी अगर आपको मिल गया असली तो ये खतम होने से पहले आपकी पतनी का ठीक होना मुम्किन है